Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel JR Tutorials में। तो दोस्तों, सबसे ज्यादा जो मुझे कमेंट में हाल ही में जो रिसीव हुआ है वो है नाइन्थ क्लास के बच्चों के अंदर एक कॉमन सा कंफ्यूजन चल रहा है। क्या है वो कंफ्यूजन, बात करेंगे उस बारे में। लेकिन आपको सबसे पहले एक चीज बता दूं कि यार हमारे चैनल के ऊपर, JR Tutorials channel के ऊपर ऑल the subjects का लेक्चर वीडियोस अपलोडेड है। तो जो बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि सर लेक्चर नहीं मिल रहा है, तो प्लीज एक बार जाइए, एक बार यूट्यूब पे आप जो भी चैप्टर, जो भी स्टैंडर्ड का पढ़ना चाहते हो, आप जो भी सब्जेक्ट का पढ़ना चाहते हो, उसको अच्छे से टाइप कीजिए यूट्यूब पे और सर्च बटन दबाइए, आपको हमारा वीडियो दिख जाएगा। या तो डायरेक्टली आप हमारे चैनल पे आके प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके वीडियोस अलग-अलग सब्जेक्ट्स के जो प्लेलिस्ट फोल्डर्स बने हुए उसके अंदर जाके अपने चैप्टर्स को स्क्रॉल कर सकते हो और लेक्चर बाय लेक्चर जो वीडियो अपलोडेड है उसको देख के पूरा अपना कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए आज आते हैं सीधा सीधा मुद्दे के टॉपिक के ऊपर, तो जो कि है हमारा 90% स्ट्रैटेजी वीडियो। अब ये 90% ऐसे कई सारे वीडियोस हमने पहले भी बनाए हुए, लेकिन ये 90% ही मैंने क्यों लिखा है? देखो, अगर आप इज्जत से एकदम स्ट्रैटेजी से, जो हम लोग स्ट्रैटेजी बना के दे रहे हैं, जो हम मेहनत करके वीडियोस आप लोग के लिए अपलोड कर रहे हैं, प्रॉपर तरीके से कंसिस्टेंसी के साथ अगर पढ़ते हो तो 90 नहीं दोस्तों 95% तक आप लोग स्कोर कर सकते हो आपके नाइन्थ एग्जाम में। कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। और डेफिनेटली ये जो वीडियो होगा ये नाइन्थ स्टैंडर्ड के बच्चों के लिए होगा। ऑलरेडी टेंथ के लिए कई सारे वीडियोस बनाए हैं, बाकी स्टैंडर्ड के लिए बनाए हैं, लेकिन अगर कोई छोटे स्टूडेंट है, सेवंथ एट के स्टूडेंट्स है, उनको भी इसी प्रकार का सेम वीडियो चाहिए तो definitely let me know in the comment section, मैं उनके लिए वीडियोस जरूर से बना दूंगा। ठीक है, शुरुआत करें तो देखो, नाइन्थ का जो बच्चा होता है ना, सबसे पहले ना वो दो चीज के लिए कंफ्यूजन होता है उसके अंदर। एक तो वो एट्थ स्टैंडर्ड से जब नाइन्थ स्टैंडर्ड में आया होता है तो उसके माइंड में ना दो अलग-अलग चीजें चल रही होती है। एक तो ये होता है कि अब नाइन्थ स्टैंडर्ड में आ गया हूं, अब जस्ट नेक्स्ट ईयर आपका टेंथ बोर्ड होगा। टेंथ बोर्ड का प्रेशर एक अलग प्रेशर होता है क्योंकि ये आपका पहला बोर्ड एग्जाम होता है। तो एक प्रेशर तो माइंड में चल रहा होता है कि यार अभी मुझे नाइन्थ जो है ना वो इतना अच्छे तरीके से पढ़ना है ताकि मेरा जो टेंथ का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए। तो देखो, मैं एक चीज हमेशा से बोलता हूं कि ninth is the base of tenth standard. If you can learn ninth standard in the proper way तो आप जो टेंथ स्टैंडर्ड में जब चले जाओगे तो आपको टेंथ स्टैंडर्ड इजी लगेगा कंपैरेटिवली टू नाइन्थ। क्योंकि जब एट्थ से नाइन्थ में आया जाता है तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं जो आपके लिए न्यू होते हैं। न्यू इन the sense, पहले आप नॉर्मल मैथ्स पढ़ते थे, अब आपको अलजेब्रा ज्योमेट्री दोनों पढ़ना है। पहले आप सिर्फ साइंस पढ़ते थे, जनरल साइंस, अब आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी पढ़ना है, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी ये तीनों का मिक्सचर होगा, ईवीएस का कुछ पोर्शन होगा, सब मिला जुला के होता है। एसएसटी का लेवल थोड़ा सा टफ हो जाता है। तो बहुत सारी चीजें होती है, तो बच्चा कहीं ना कहीं घबराया हुआ होता है कि किस तरीके से हम पढ़ाई की शुरुआत करें और पढ़ाई करने की शुरुआत के साथ साथ हम उसको कंसिस्टेंसी के साथ कैसे मैनेज करें और लास्ट में हम लोग फाइनली जो एग्जाम्स हमारा होंगे उसमें 90% तक स्कोर कैसे निकालें। तो देखो, तीन चार चीज आपको सबसे पहले तो चाहिए। स्ट्रैटेजी बताऊंगा नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट जो पेज है हमारा उसमें पूरा स्ट्रैटेजी लिख के रखा है मैंने। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो आपके अंदर होनी चाहिए और अगर नहीं है तो ये बातें जो है, ये जो चीजें हैं वो आपके अंदर लेकर आओ। सबसे पहला चीज तो है दोस्तों ड्रीम बिग, यानी कि आपको बड़ा देखना है। अगर आपका जो सपना है वो सिर्फ सत्तर परसेंट लाने का सपना है तो दोस्तों सत्तर परसेंट भी नहीं ला पाओगे। क्यों? सीधी सी बात है यार, देखो हम जब भी छोटे होते हैं तो हम एक ड्रीम देखते हैं, एक गोल को हमारे आंखों के सामने रखते हैं कि वो गोल हमको अचीव करना है। लेकिन अगर वो गोल ही हमारे सामने नहीं है, आप एक इमेजिन करो अपने आप को, छुट्टी का टाइम चल रहा है, वेकेशन चल रहा है और आपने कुछ गोल नहीं बनाया कि मुझे ये चैप्टर पढ़ना है, मुझे ट्यूशन जाना है, मुझे स्कूल जाना है, या फिर कोई भी चीज नहीं है, तो आप दिन भर क्या करोगे? आप टीवी देखोगे, दस मिनट टीवी देखोगे, फिर जाके कुछ खाओगे, फ्रिज में से कुछ खोल के देखोगे क्या खाने को है क्या नहीं है, मम्मी ने क्या बनाया वो देखोगे, फिर बाहर जाओगे, फिर अपने बालकनी से झांक के देखोगे यार सोसाइटी में क्या चल रहा है, कोई मारामारी कर रहा है क्या, फिर इधर जाओगे इधर जाओगे, और इस तरीके से पूरा दिन आपका कब वेस्ट हो जाएगा आपको बिल्कुल पता नहीं चलेगा। और ये वेस्ट क्यों हुआ? क्योंकि आपके पास वो गोल नहीं था, आपने कोई सपना देखा ही नहीं था। तो सबसे पहले तो आप ये सपना देखोगे, और सपना कैसा देखोगे? ड्रीम बिग, यानी बड़ा सपना देखोगे। तो अगर आप एक स्टूडेंट हो मान लो, ठीक है, नाइन्थ के स्टूडेंट है, तो आपको क्या सपना देखना है कि अगर मुझे पता है कि मेरे हमेशा से सेवेंटी परसेंट आ रहे हैं तो मैं सपना किसका देखूंगा? मैं सपना देखूंगा कि यार कभी मेरे भी नाइंटी परसेंट आए, और उस नाइंटी परसेंट को अचीव करने के लिए आप लग जाओगे, मेहनत करने लग जाओगे, और उस मेहनत में आपका जो हार्डवर्क होगा और स्मार्ट वर्क होगा वो दोनों ही झलकना चाहिए। इस प्रकार से करना है कि यार सफलता जो है ना एक दिन शोर मचाया आपका, इस प्रकार से मेहनत करना है। ओके, चलो अब नेक्स्ट क्या है, स्टार्ट अर्ली। एक एडवांटेज होता है स्टार्ट अर्ली का, जैसे हम मैंने कई सारे बार आपको बताया हुआ है कि यार जब आप अर्ली स्टेज में शुरुआत कर लेते हो, खासकर जब वैकेशन चल रहे थे दोस्तों, मैंने आपको बार बार वीडियोस बना के कहा था वैकेशन का टाइम चल रहा है, फायदा उठाओ, यूटिलाइज करो, कई सारे चैप्टर्स पढ़ के खत्म कर दो। तो ये मैंने आपको बोला था, बहुत सारे बच्चों ने ये बात सुना भी है और उसके ऊपर काम भी किया है। बहुत सारे बच्चों का दो दो तीन तीन चार चार चैप्टर हर सब्जेक्ट का कंप्लीट हो गया, पढ़ के हमारे वीडियोस देख के पूरा क्लियर हो गया। तो यार ये चीज ना आप भी करो, अगर आप नहीं कर रहे हो तो आपको पहले तो आपका ड्रीम जो है बिग करना है, साथ में आपको अर्ली स्टार्ट करना है जिससे आपके चैप्टर जल्दी जल्दी खत्म हो जाए। नेक्स्ट, आपका माइंड आपका हमेशा क्लियर होना चाहिए कि आपको क्या करना है। माइंड अगर आपका क्लियर नहीं रहेगा, बहुत सारी चीजें चल रही है, आपको ये भी करना है, मूवीज देखना है, गेम खेलना है, बाकी खेलने जाना है, बाहर जाना है, ये करना है, वो करना है, तो कहीं ना कहीं फोकस नहीं कर पाओगे चीजों के ऊपर। तो माइंड में एक या दो गोल रखो, उससे ज्यादा मत रखो और बाकी कंफ्यूजन मत रखो। क्लियर होना चाहिए माइंड आपका कि क्या करना है। And last but not the least, आपके अंदर ना पूरा जज्बा होना चाहिए, मेहनत, हार ना मानने वाली एक क्षमता होनी चाहिए कि यार इस बार तो मैं पूरा डटा रहूंगा, हिम्मत नहीं हारूंगा, एंथुसियाज्म, जज्बा रहेगा मेरे अंदर उस चीज को पाने का। तो अगर वो है तो डेफिनेटली अचीव करेंगे। तो ये क्वालिटीज सबसे पहले अंदर लेके आ जाओ। ये क्वालिटीज जब आ जाएगी तब आपको अपने पढ़ाई की शुरुआत करनी, क्वालिटीज लाना पड़ेगा दोस्तों। अब यहां पे मैं स्ट्रैटेजी लेके आ रहा हूं, एवरी सब्जेक्ट के हिसाब से मैं चीजें अलग-अलग भी हो सकती है, लेकिन मैं आपको डायरेक्टली बताऊंगा। सबसे पहले यहां पे मैं बात करूंगा, आपको स्टार्ट करना है for watching the lecture videos. आपको लेक्चर वीडियोस देखना स्टार्ट करना है। ये मैं क्यों बोल रहा हूं, देखो सबसे पहला कोई भी सब्जेक्ट का चीज होता है वो होता है उसका कॉन्सेप्ट।
अब कॉन्सेप्ट कैसे समझ में आएगा? या तो आप स्कूल जाते होंगे, वहाँ से पढ़ाई करके आते होंगे, या तो आप ट्यूशन जाते होंगे, या तो आप ऑनलाइन लेक्चर वीडियोस देखते होंगे। तो यार आप हमारे चैनल पे आए हो, JR Tutorials पे आए हो, that's why मैंने यहाँ पे लेक्चर वीडियोस लिखा हुआ है, जो कि आप हमारे चैनल से मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग देखते होंगे। लेकिन कोई बात नहीं, आप जो ट्यूशन जाते होंगे या फिर कहीं पे स्कूल जाते होंगे तो ऑब्वियसली वहाँ से भी पढ़ोगे तो वो भी तो पढ़ाई पढ़ाई ही होता है। लेकिन जहाँ से भी पढ़ रहे हो दोस्तों, मुद्दा ये नहीं कि कहाँ से पढ़ रहे हो। अगर पढ़ रहे हो तो पढ़ने के साथ साथ आपको क्या करना है, उस कॉन्सेप्ट के ऊपर आपको फोकस करना है। Let suppose आपको नाइन्थ स्टैंडर्ड में पहला चैप्टर पढ़ाया जा रहा है न्यूटन लॉ ऑफ मोशन। अब ये जो लॉ ऑफ मोशन है ये क्या है, ये आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। Law of motion, first law of motion क्या होता है, सेकंड लॉ ऑफ मोशन क्या होता है, थर्ड लॉ ऑफ मोशन क्या होता है, ये सब चीजें आपको समझनी पड़ेगी। अगर आपको ये चीज समझ में आ जा रही है तो डेफिनेटली आप आगे उसके ऊपर याद कर पाओगे और उसके रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होगा उसको आंसर कर पाओगे। तो सबसे पहले जैसे मैंने आप वीडियोस देख के कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो, जैसे ही आपका ये देखो, ये चैप्टर वाइज बोल रहा हूं मैं, अगेन आपको रिपीट कर रहा हूं, ये चैप्टर वाइज करना है। मतलब समझ लो एक चैप्टर में अगर पाँच वीडियोस है तो सबसे पहले तो पाँचों वीडियो लगातार देख सकते हो या तो एक एक करके देख सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके ब्रेन की कैपेबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप बहुत अच्छे पढ़ने में हो तो आप एक साथ पाँच वीडियो देख सकते हो, उसके बाद जाके लर्निंग पे आ सकते हो। अगर आप थोड़े पढ़ने में एवरेज हो तो आप क्या कर सकते हो, पहले एक लेक्चर वीडियो देखा, ज्यादा से ज्यादा दो लेक्चर वीडियो देख लिया, मतलब आपका एक घंटे में काम हो गया। अब दो लेक्चर वीडियो देखने के बाद टेक्स्ट बुक निकालो, क्योंकि ऑब्वियसली आपका जो पूरा सिलेबस है वो टेक्स्ट बुक के ऊपर डिपेंड करता है। तो आप टेक्स्ट बुक निकाल सकते हो और उसको रीड करना स्टार्ट कर सकते हो। और कहां तक रीड करोगे, जहां तक का आपने टॉपिक का लेक्चर वीडियो देखा है, तो वो जो टॉपिक का आपने लेक्चर वीडियो जो देखा है उस टॉपिक तक आप एक बार वो टेक्स्ट बुक का जो भी पैराग्राफ लिखा होगा उसको एक बार रीड मारो। मैं याद करने नहीं बोल रहा हूं, again I am repeating my words, मैं याद करने नहीं बोल रहा हूं, आपको बस रीड करना है। जब आप रीड करोगे तो हो सकता है कुछ कुछ एक्स्ट्रा वर्ड्स आपको वहाँ दिखाई दे जो शायद मैंने भी नहीं पढ़ाया होगा या फिर कहीं से आपने नहीं सुना होगा, तो वो चीज आपको समझ में आएगा और उसी के बेस पे आप कुछ क्वेश्चंस बना सकोगे। क्या बना सकोगे? कुछ क्वेश्चंस बना सकोगे। जैसे एग्जांपल के तौर पे न्यूटन थर्ड लॉ है, ठीक है, न्यूटन का थर्ड लॉ है। तो मैंने आपको एक चीज बता दिया कि न्यूटन थर्ड लॉ क्या होता है कि to every action there is equal and opposite reaction, ठीक है, हर एक्शन का अपोजिट रिएक्शन होता है। तो उसमें मैंने एग्जांपल्स दो चार मैंने बोला था, जैसे मैंने क्लास में एग्जांपल बताया था बॉल लेके, ठीक है ना, मेरे वीडियो में भी होगा, मैंने लाइव बॉल लिया हुआ है और बॉल को दीवार पे फेंका है ताकि रिटर्न आ जाए, तो ये मैंने कराया हुआ है क्लासरूम के अंदर, वीडियो अवेलेबल है, आप जाके चेकआउट कर लेना, ठीक है। तो ये मैंने पढ़ा है। हो सकता है इसके अलावा और कोई एग्जाम्पल है, तो एग्जाम्पल क्वेश्चंस जो है आपके तभी तो फ्रेम होंगे ना। तो अगर कोई क्वेश्चन ऐसा पूछता है कि आपके दिमाग में चलेगा, टेक्स्ट बुक रीड करते करते समझ में आ गया, अरे ये ऐसा लाइन लिखा हुआ है, मतलब इसके बेस पे ऐसा क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, मतलब आप खुद नया नया क्वेश्चंस बनाने लगोगे, हाँ हो सकता है इसके ऊपर ऐसा क्वेश्चन आ जाए, हाँ इसके ऊपर ऐसा क्वेश्चन आ जाए। जब खुद से आप क्वेश्चन बनाने लगोगे तो समझ जाना कि वो टॉपिक का डीप अंडरस्टैंडिंग आपको होने लगा है दोस्तों। फिर जब आप क्वेश्चंस बनाने लग जाओगे तो साथ ही में क्या करो, डाइजेस्ट या फिर जो भी आप आंसर की के लिए, आंसर के लिए फॉलो करते हो। देखो ये डाइजेस्ट वगैरह का मतलब कोई मैं पेड प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, ये बेस्ट इसलिए भी होता है क्योंकि आपको आंसर एक ही जगह पे मिल जाता है, ठीक है। तो जो भी आप आंसर की फॉलो करते हो, जो भी कंपनी का, वो आप ले लो और उसको फॉलो करो। एक कोई लेना, कोई मल्टीपल मत लेना। लोगों को मैंने देखा है इस कंपनी का भी ले लेंगे, इस कंपनी का भी ले लेंगे, इस तीन तीन चार चार बुक एक साथ लेंगे और पूरा बिस्तर पे सजा देंगे और बोलते हैं मैं पढ़ाकू बच्चा हूं, मैं तो सबसे पढ़ता हूं। ऐसा मत करना, नहीं तो आप पीछे रह जाओगे। कोई एक बुक फॉलो करो, साथ में टेक्स्ट बुक, साथ में आपका जो हमारे लेक्चर वीडियो है उसको कंबाइन करके फॉलो करो। ट्रस्ट मी, इतना ज्यादा डीपली अंडरस्टैंडिंग होगी, कंसेप्ट इतना क्लियर हो जाएगा और लर्निंग इतना अच्छी स्ट्रांग हो जाएगी ना कि आपको कोई ताकत नहीं रोक सकता आपके एग्जाम में टॉप करने से। तो ये करके देखो, रिजल्ट मिलेगा। एक बार करके देखना चाहिए ना, जैसे हम लोग बचपन में चलना सीखते हैं, कोशिश करते हैं तभी तो चलना सीख पाए ना। वैसे आपको कोशिश करना है कि यार एक ना एक दिन मैं नाइंटी परसेंट निकालूंगा तो लाके रहोगे आप लोग। जो बच्चा हार मान जाएगा मेरे से नहीं होने वाला, वो कभी नहीं कर सकेगा, ये तो मैं क्लियर बोल दूंगा, ठीक है। तो आपको डाइजेस्ट फॉलो करना है। अब इन दोनों की सहायता से आपको क्या करना है, खुद का एक नोट्स बना लेना है। खुद का नोट्स मतलब क्या होता है कि आपका एक नोटबुक होगा, लेट सपोज साइंस के सब्जेक्ट के लिए कर रहे हो तो आपका एक साइंस का नोटबुक होगा अलग से, जो ना तो वो ट्यूशन का होगा ना तो वो स्कूल का होगा, एक अलग से नोटबुक यार सौ पचास सौ रुपए का जो भी अच्छा खासा नोटबुक आता है वो ले लो, अच्छे हैंडराइटिंग में। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि, अ, एकदम प्योर हैंडराइटिंग निकालो, जैसा आपको कंफर्टेबल लगे थोड़ा फास्ट हैंडराइटिंग निकाल सको, लेकिन आपको तो समझ में आना चाहिए। उस प्रकार से सब मिला जुला के ना एक नोट्स बना लो। हाँ ये क्वेश्चन, इसका आंसर ये, ये क्वेश्चन, और ये शुरुआत के दिनों से करना है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं लास्ट का चार महीना बचा और आप नोट्स बनाने बैठ रहे हो तो यार कभी कंप्लीट नहीं कर पाओगे, पढ़ोगे कब। तो ये आपको शुरुआत के दिनों से करना है, मई से चालू कर देना, अप्रैल मई से चालू कर देना है, मई का महीना चल रहा है, ये वीडियो बना रहा हूं, आज से ही चालू करो ये चीज। तो आपका खुद का एक नोट्स बनते जाएगा। और खुद का नोट्स बनाने का एक एडवांटेज ये होता है कि आपको उसको कभी भी मुंह उठा के जब खोल लोगे ना तो आपको समझ में आएगा, क्योंकि वो आपने लिखा हुआ है। तो आपका दिमाग में जो बोलते हैं ना सबकॉन्शियस माइंड जो होता है ना, वो उस चीज को पहले से समझ के बैठा होता है, और उसको जब आप वापस से रीड करोगे तो वो लगेगा अरे यार ये तो मैंने पहले से ही पढ़ा हुआ है, ये तो मुझे पहले से ही आता है, समझ में आ रहा है। तो वो चीज आप कर सकते हो। और जस्ट उसके बाद नोट जैसे बन जाएगा तो बहुत सारी चीज तो आपको ऑटोमेटिकली मेमोराइज हो जाएगी, लेकिन आप कर सकते हो हार्ड कोर स्टडी। जो भी आपका नोट्स बन गया, कॉन्सेप्ट तो यहां से समझ के आ रहे हो, अब बारी है उस कॉन्सेप्ट को, उस क्वेश्चन के आंसर्स को पूरा मेमोराइज कर देना, यानी हार्ड कोर स्टडी करना, यानी याद करना, रट्टा लगाना एक तरीके से बोलूं तो। तो उसको फटाफट सभी आंसर्स को लर्न करना। कितने कितने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं इस टॉपिक पे, सभी टाइप के क्वेश्चन के आंसर्स को मैंने लर्न कर दिया, चाहे वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो, चाहे वो ब्रीफ क्वेश्चन हो, चाहे वो गिव रीजन हो, चाहे डिफरेंशिएट हो, हर तरीके के क्वेश्चन के आंसर मैंने लर्न कर लिया। अब करने के बाद क्या करना होता है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, बहुत सारी चीजें हम पढ़ लेते हैं लेकिन एग्जाम में लिख पाते नहीं है। क्यों? क्योंकि हम नहीं करते हैं प्रॉपर रिवीजन। तो आपको करना है फिर प्रॉपर रिवीजन। क्या करोगे, revision number one and revision number two, दो अलग अलग रिवीजन यहां पे मैं लिख कर आया हूं। क्या है ये दो अलग अलग रिवीजन? तो सबसे पहले जो भी टॉपिक समझ लो आपने पढ़ाई किया, दो टॉपिक पढ़ लिया, अब उसका आपको रिवीजन करना है। रिवीजन कब करोगे डिपेंड करता है आपके ऊपर, मे बी दो घंटे के बाद, चार घंटे के बाद, दो दिन के बाद, चार दिन के बाद, लेकिन रिवीजन is important, समझ में आ रहा है, और दो बार होना चाहिए। तो एक तो रिवीजन ये होगा कि जिस दिन आपने पढ़ा उसी दिन शाम को या फिर उसके अगले दिन आपने क्या कर दिया, रिवीजन कर दिया। रिवीजन में मतलब क्या, आपको चेक करना है कि आपने जो याद किया है वो आपको याद है कि नहीं। तो किसी फ्रेंड्स की हेल्प ले सकते हो, कोई फैमिली मेंबर की हेल्प ले सकते हो कि यार ये क्वेश्चन पकड़, मुझे पूछ और मैं जो जवाब दूंगा वो चेक कर कि मैंने बराबर बोला है कि नहीं। ये होता है पहला तरीका रिवीजन करने का। या फिर खुद से अपना हाथ रख लेना, ढक लेना आंसर को और पूछना, हाँ यार मैं कुछ अच्छे से बोल पा रहा हूं क्या, हाँ बोल पा रहे हो, तो वो आंसर अगर आप बोल पा रहे हो तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हाँ आपने उस आंसर को लर्न कर लिया है। दूसरा तरीका यह है, रिवीजन नंबर टू में आपको क्या करना है, आपको लेना एक रफ पेज, बड़ा सा रफ पेज, फुल स्केप ले लो या फिर कोई रफ नोटबुक है वो ले लो। अब उस क्वेश्चन को देखो, उस क्वेश्चन का आंसर लिखने की कोशिश करो, भले ही फास्ट हैंडराइटिंग में, भले ही ऐसी हैंडराइटिंग जो सिर्फ आपको समझे और किसी को ना समझे, इतनी खराब हैंडराइटिंग में, लेकिन लिखने की प्रैक्टिस करो। तो आंसर जब आप रफ में भी पूरा पूरा लिख लोगे ना फटाफट तरीके से, तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि एग्जाम में भी अगर ये क्वेश्चन आएगा तो मैं लिख सकता हूं, पूरा का पूरा आंसर लिख सकता हूं। और करके देखना दोस्तों, ये मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ बोल रहा हूं, ये जिस दिन आप करना सीख लोगे, जिस दिन आप कंसिस्टेंसी फॉलो कर लोगे, ट्रस्ट मी हर सब्जेक्ट में आपके जो मार्क्स आ रहे होंगे वो 90 प्लस आ रहे होंगे, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं। बस आपको अपना मेहनत जारी रखना है, और ये हर सब्जेक्ट के लिए, जो भी पढ़ने वाले याद करने वाले सब्जेक्ट उसके लिए है। मैथ्स के लिए चेंज क्या हो जाएगा, सेम चीज होगा, मैथ्स के लिए चेंज बस होगा कि आपको अपने हाथ से उसको प्रैक्टिस जितना हो सके करना है, अलग अलग एग्जांपल्स को लेना है, प्रैक्टिस करना है, जहां अटके हमारे वीडियोस देखना है, उसको देखा सर ने कैसे सॉल्व कराया, बंद किया, फिर साइड में किया, फिर कहां अटका, वीडियो खोला, फिर देखा। तो इस प्रकार से जितना मेहनत करोगे तो आपका चाहे वो साइंस सब्जेक्ट हो, एसएसटी सब्जेक्ट हो, चाहे मैथमेटिक्स सब्जेक्ट हो, ये बहुत बेहतरीन तरीके से आप क्लियर करोगे और एग्जाम में टॉप करोगे। बस यही था मेरा वीडियो बनाने का मकसद कि आपको मैं पूरा पूरा स्ट्रैटेजी बता सकूं कि कैसे आप 90 प्लस से भी ज्यादा मार्क्स निकाल सकते हो। डेफिनेटली ये चीज वर्कआउट होगा और आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा प्लीज जरूर से कॉमेंट करना, और किस प्रकार के वीडियोस और आपको चाहिए। बाकी तो हम लोग पूरा प्लानिंग में है, बहुत जल्दी आपके लिए कुछ ना कुछ अनाउंसमेंट होने वाला है, तो बस बने रहना, प्यार दिखाते रहना, कमेंट करते रहना, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर करना अपने सभी दोस्तों को, नाइन्थ में जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं सभी को शेयर करके बता दो, आग की तरफ फैला दो। और पहली बार चैनल पे आए हो तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियोस को अपलोड करेंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.